ये शादी के कारकम में मैं शामिल होने आया हूँ और बिजमा यादव समाजवादी पार्टी में आज की नहीं है इनके परिवार और इनके तमाम सहयोगी साथी समाजवादी पार्टी और पूरे परिवार के साथ इस विचाधारा को आगे बढ़ाया है आज उनकी बेटी की शादी है इसलिए हमें मौका मिला उनके परिवार के बीच में आने का और साथी साथ इस समारों में शामिल होने का क्योकी कारिकम शाम को है शाम को आना संबब नहीं था इसलिए मैंने निवेदन किया कि हम दोपेर में और सुबह आना चाहते हैं मैं बढ़ाई देना चाहता हूँ परिवार के लोगों को और क्योंकि मुख्य कारगर्म शाम को है इसलिए अभी केवल कुछ कारगर्ता और परिवार के लोग शामिल हूँ है जहां तक सबाल राजनीत का है हर सरकार कोई न कोई विकास करती है लेकिन जो लोगों को याद है लोगों को याद दिखाई दे रही है वो आज भी समाजवादी सरकार की चलवाई हुई एम्बूलेंस चल ले ये सड़क पर सो नमबर जो दिया था चाहे नमबर बदल गया हो लेकिन सुविदा सबसे बहतर समाजवादीयों ने दी तो विकास के रास्ते पे ले जाने का काम समाजवादीयों ने किया है भारती जनता पार्टी लोगों को डरा के राजनीत करना चाहती है बाती जनता पाटी, लोगों के बीच में नफरत फैला की राद नीत करना čाती है और जो संस्थाएं हैं जिन ने देश और समाज को बहतरी इन लीडर्स दीए हैं और वो किसी फील्ड के लीडर्स हों सिक्षा के छेतर नीएं, मेडिकल के छेतर नीएं उसका राजनेती करण और अपने स्वार्थ में क्या कैसे लाब पहुंच सकता है उस रास्ते पर बीजेपी सरस्था को भी खराब कर रही है अभी 2022 बहुत दूर है और नजाने कितने मुख्मंत्री पद के लोग आएंगे तब तक अरे आपको तो सवाल ये पूछना चाहिए कि उत्तब देश के मुख्मंत्री जी के बारे में क्या कह रहे हैं यह पहली बार ऐसा हो रहा होगा कि जिन मुख्मंत्री ने उत्तब मुख्मंत्री की कुरसि चिन ली थी और आज उनका काम रोका जा रहा है हमारी संख्या तो दो है गवर्नर हमें तो नहीं बुलाएंगे सरकार बनाने के लिए और मुझे लगता है कि बहुत जल्दी महाराश में सरकार कोई न कोई गडवंदन के रूप में सरकार दिखाई देगी आपको सवाल पूछने जीए दूसरे के बई गड़ा मुक्त क्यों नहीं हुआ आप बताएए गड़ा मुक्त सरकें हो गएं क्या क्या नौजमानों को नौकरिय रोजगार के अर्सब बढ़ गए आज जो संकट है आर्तिक संकट है बताओ बैंकें डूप रही है इलाबाद नाम से जो बैंक थी इलाबाद नाम से जो बैंक थी वो बैंक ही खतम कर दी क्या इलाबाद बैंक से की नाम रहेगा ऐसी आर्थिक मंदी आई है नौकी रोजगार वेपार तो है नहीं जो एकलोती आपकी प्रतिस्टा थी एक सम्मान मिलता था कि इलावा नामसे एक बैंक है बताओ बीजेपी के लोगों ने उसे भी डुबा दिया अम इच्छा करे रहे हैं पूरे देश में नारसी लाते करेंगे क्या आपको जानकारी है धान खरीदा किया कोई सरकारी खरीद क्या हुई है उस पर जवाब कब देगी सरकार और जो देश का आर्थिक संकट है उस पर जवाब सरकार कब देगी बाई इसको सरकार बनाने जा रहे हैं और मैं जानता हूँ आप लोग भी दुफी है मैं तो चाहता हूँ आप भी हमारे दुखी लोग हमारे साथ दे कोई गडिवद्धन नहीं समाजवादी पार्टी आने वाले समय में कैसे सरकार बनाए उसकी तैयारी में जूटी है कोई समझाता नहीं मुझे खुशी है कि सबसे नौजवान ने सबसे अच्छा सवाल पूछा है आज किसान दुखी है नौजवान सडकों पर है जेनियू में क्या मांग रहे है कि वल फीज सस्ती हो जाए पढ़ाई अच्छी हो जाए और सस्ती हो जाए यही तो मांगे ना उनकी समाजवादियों का ये मानना है कि गरीब की पढ़ाई मुफ्त हो और हमारी बेटियों की पढ़ाई मुफ्त हो चाहे कोई संसा हो मुख्यमंत्री जी चीन लें मुख्यमंत्री के विवाग भी जैसे छीनी ती एक बार कुरसी याद है आपको उसलिए अभी हम कुछ नहीं बोलेंगे मैं आपसे चाहता हूं कि आप भी सयोग करें 2022 में सरकार प्रणाइए